नमस्कार साथियो आज असाम के प्रभारी पूरव रक्षा मंत्री जितेंदर सिंग जी के नेत्रितव में कॉंग्रेस पार्टी का एक प्रतिनिधी मंडल मुख्य चुनाव आयुक और उनके साथी चुनाव आयुक हम उनसे मिले किस प्रकार से असाम में प्रजा तंत्र को पाउं तले रोन्दा जा रहा है किस प्रकार से संविदान की हत्या हो रही है किस प्रकार से पद का दुरूपयोग हो रहा है किस प्रकार से किस निर्मंता से ब्राइबरी यानि वोट को influence करने के लिए कई प्रकार के प्रलोभन और भरश्चाचार का दुरूपयोग का इस्तेमाल हो रहा है और ये सब भी वहां के मुक्यमंत्री शिरी हेमंता विश्वा शर्मा द्वारा ये सारे तथे चुनाव आयोग के सामने रखे गए हमने चुनाव आयोग से मांग की कि जिस प्रकार से असाम में उप चुनाव में वोटरों को प्रलोभन देकर तराकर धमका कर सरकारी मशीनरी का दुरूपयोग करके और जिस प्रकार से वीडियो पर उनके सारे बयानात मुख्यमंत्री के हैं उनके उपर कड़ी कारवाई की जाए सेक्शन 123 रिप्रेजेंटेशन और पीपल आक्ट में ब्राइवरी का मुकदमा दर्ज किया जाए और मुख्यमंत्री हिमंता विस्वा शर्मा पर प्रतिबंद लगाया जाए हास तोर से चितेंदर सिंग्जी ने ये भी याद दिलाया कि हिमंतो विस्वा शर्मा समीधान और कोड ओफ कंडक्ट उन दोनों के उलंगन में हैबिच्वल ओपेंडर हैं दो अप्रेल 2021 को भी भारत के चुनाव आयोग ने हिमंतो विस्वा शर्मा पर प्रत की बंद लगाया था क्योंकि उन्होंने नैशनल इन्वेस्टिगेशन एजनसी का दुरूपयोग कर अपने विरोधियों को डराने का कुछित प्रियास किया था आज फिर जब उन्होंने मुक्यमंतरी का पत समाल लिया तो वो सरकारी खजाने का दुरूपयोग कर सरकारी को डरा कर घंकाकर पर लोभन देकर लालच देकर एक बार फिर प्रजयत तंत्र की लालिमा को धुमिल करने का एक शडियंतर कर रहे हैं और इसलिए हमारी ये मांग है कि हिमन्तो विश्व शर्मा पर एक बार फिर प्रतिबन लगाया जाए और हिमन्तो विश्व शर्मा जी पर ब्राइबरी के आरोप में सेक्शन 123 रिपर्जेंटेशन और पीपल एक्ट में एफ आयार दर्ज की जाए चुनाव आयोग ने हमारी पूरी बात सुनी सारे काच्चों का अवलोकन किया वीडियोस का अवलोकन किया बाकाइदा एक नोटिस आज 5 बजे तक उनको जबाब देने को कहा गया है और अब जितेंदर सिंग्जी से अनुरोद करूंगा कि वह अपनी बात संशिप में आपको कहेंगे कि असामतब प्रशाशन वां की पुलीस वां का एड्मिन्स्टेशन भारती जंता पार्टी के कारेकर्टा की रूप में काम कर रहा है वहां के नेताओं को डराये जा रहा है मैं आज सुबह ही आसाम और बुसाईअगाओं शेत्र से आया हूँ जो एक वेस्ट बंगल का बौर्डर के का इलाका है यहां तक कि वहां के जो इलेक्तिव रिप्रेजेंटेटिव है वहां की सप्रपंच है वहां की जिला परिश्क वो उनको ठेटेंग कर रही है उनको धमका रही है अरेस्ट करने के लिए उनकी बाद कर लेकिन खुले मंचों से कर रहे हैं कि कोई भी दूसरी पार्टी से कोई आता है और भारती जनता पार्टी जोईन करता है तो मैं दो हजार करोड़ों के देऊंगा पब्लिक मीटिंगों के अंदर महिलाओं को प्रधान मंत्री आवास अलॉट्मेंट होता है चावल अलॉट हो रहा है रोड़ बनाने की पीडबल्यूटी को और दूसरी एजंस्यों को आदेश मोखिक आदेश पब्लिक मीटिंग में दिये जा रहे हैं को कॉलिज का एलान हो रहा है चाय बगानों के अंदर एक एक करोर रोपे के रोड बन रहे हैं कि इससे बड़ा आचाहसिता हो नहीं सकता है इसलिए आज हम सब लोग चीफ एलेक्शन कमिशन के पास आए हैं और उनसे हमने निवेदन किया है कि भारत के समयधान को आप बचाएं और हिमंता विश चुनाव आयोग ने सारी बात सुनी, सारे साक्षे और तत्खे देखे मेरे सातं ही हाथ कंगन को आर्सी क्या पड़े लिखे को फार्सी क्या जब हमने वो सारे वीडियोज ही चुनाव आयोग के सामने रफ दिये जिसमें समिधान की परिपाटी का उलंगन और ब्राइविरी का ओफेंस बनता है सेक्शन 123 रिप्रेजेंटेशन और पीपल अक्ट में उसके बाद जूट और सचका तो प्रशन ही पैदा नहीं होता फिर भी नैचुरल जस्टिस के अनुरूप मुख्यमंत्री को नोटिस दिया गया है पाँच बजे तक और वो पाँच बजे का समय भी पूरा हो गया है हमने चुनाव आयोग से अनुरोद किया है कि वो हैबिचुवल उपेंडर हैं और इसी चुनाव आयोग ने उन्हें 2 अप्रेल 2021 को दोशी पाया था अगर एक ही व्यक्ति बार बार अपराद करे समीधान का अपमान करे प्रजातंतर को रोंदे कानून की परिपाटी का उलंगन करे वैसे व्यक्ति को सारवजनिक जीवन में उस पर प्रतिबन लगाना अवश्यक है तभी प्रजातंतर की शूचिता बच पाएगी हमें उम्मीद है कि भारत का चुनावायोग सही और उचित कानून और तरक संगत कारवाई करेगा धन्यवाद अजर एमें उचर्मा तो चुनावायोग की तरफ से वीडियो कारवाई कर सकता था या आपकी शिकायत के बाद आपको कर सकता था अदरी साथी हमने बाकाइदा जो हमने आपको दर्खवास दी है उसमें यह लिखा है कि जो प्रांत के वहां के चुनावादिकारी हैं उनको 21 तारिक से लगातार शिकायत की जा रही है पर वो पंदू बने बैठे हैं या तो वो घबरा गए हैं या वो डर गए हैं या किसी प्रलोबन और लालच में आ गए हैं और इसलिए भारतिय राश्रिय कॉंग्रेस को जितेंदर जी की अगुवाई में आज हमें भारत क चुनाव आयोग के पास आकर इस प्रकार से समीधान को रोंदने और अपराग करने की वो भी मुख्यमंत्री के द्वारा उन सारे तत्यों को उनके सामने रखना पड़ा एक सवाल क्या आप लोगों के शिकायत के बाद इलेक्सर कमिशन ने नोटिस दिया है या पहले नोट कि एक असाम में और एक ये कंप्लेंट जिसकी कॉपी भेज रहे हैं उसके आधार पर बाकाइदा हमारी शिकायत का हवालक देते हुए ये नोटिस जारी किया दन्यवादी